आई यह सुडेंट इस वीडियो लेट्र में देखते हैं कि कटेगरी जाब CPU सीडिलिंग तो CPU सीडिलिंग को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है जिसमें फर्स्ट है नान प्रिमिट्व और इन सेकेंड है प्रिमिट्व तो दिखें यहाँ पर प्रिमिट्व नान प्रिमिट्व में काफी confusion होता है तो सबसे पहले उसको हम अपनी तरह से बताते हैं कि नान प्रिमिट्व में क्या होता है को बीजाब operating system या processor को जब assign होता है तो जब तक पूरा नहीं हो जाता तब तक उसको processor जो है terminate नहीं करता यह आपका है non-primitive और primitive के case में क्या होता है student primitive के case में operating system जो है जो processor है job के लिए एक time slice elot कर देता है उतने समय तेक प्रोसेस रन करता है उसके बाद दूसरे हाई इस प्रायरटी जाब को सीप्यू जो है एसाइन कर देता है तो यहाँ पर जो होता है हमारा जो है प्रीमिटिव के केस में एक जाब कंप्लीट होने में कई बार स्वुचिंग कंटेक्स स्वुचिंग करना पड़ to running running to waiting waiting to ready okay students तो यह आपका है जो है प्रिमिटिव और नान प्रिमिटिव के बारे में तो आज यह देखते हैं मुख क्या कहता है नान प्रिमिटिव देखिए here the process here the resource cannot be taken from a process until the process complete its execution तो यहां पर जो भी resource जो है process को एसाइन होता है वह तब तक एसाइन रहता है जब तक की process complete नहीं हो जाता दस्विचिंग आप resources occur when the running process terminates तो switching हम तब करते हैं जब running process क्या होता टर्मिनेट हो जाता है and move to a waiting state ओके student तो यहां पाज हम जो है तभी सुचिंग करते हैं जब यह तो वह जो अब वेटिंग स्टेट में चला जाए यह टर्मिनेट इस्टेट में चला जाए ओके इसका एक्जाम्पल है नान प्रिम्टिव का यह जाए प्रिम्टिव का एक्जाम्पल देखते हैं जब यहां पर कंटेक्स सुचिंग होता है का इस सुचिंग सक्षाज बिदिद फ्रोंगेट इस्टेट अर्वाप्रेटिंग स्टेट इस्टेट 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 में हमारा जो प्रोसे सुचिंग स्टा इस्टेट आया रेटी टू रॉनिंग टू रेडि स्टेट रॉनिंग टू रीटी इस यह टीडियूलिंग आज गुटोल एडिक्वाश संद्ग्विंघ्टर स्टिप्विंगू इसके एक जामपल है। students, round-robin scheduling, जो सबसे important है, priority scheduling, shortest remaining time first scheduling, multi-level scheduling, fair-share scheduling, okay student, तो इस video lecture में इतना ही,